सरवधर्म संगम डेरा सच्चा सोधा द्वारा पोजेगुरू संत डॉक्टर गुर्मीत रामरहीम सिंग जेंसा की पावन प्रेड़ना से हर साल लगाई जा रहे यादे मुर्शित परंपिता शाह सतनाम जी महराज फ्री आई कैम्प के 32 वे चरण की शुरुवात हो चुकी है कैम्प में मरीजों की पर्चियां वे जाँच शाह सतनाम शाह मस्ताना जी धाम वे मानपता भलाई के अंदर सरसा में शेड के नीचे की जा रही है जिसमें महिला वे पुरुष मरीजों के लिए अलग-अलग कैबिन बनाए गए है महीं कैम्प में मरीजों की जांच देश के विविन मेडिकल कॉलीजों से पहुचे प्रख्यात नेत रोग विशेशे की चिकित्सों द्वारा किये जा रहे हैं चार दिवस्ये कैम्प का लाब उठाने के लिए हर्याना, पंजाब, राजस्थान, दिल्ली, उत्तरपरदेश, उत्राकंड, सहित देश के अनेक राज्यों से मरीज लगातार पहुच रहे हैं और ये कार्ये 15 दिसंबर तक ऐसे ही जारी रहेगा आपको बतादे की कैम्प में दिल्ली से नेतर रोग विशेशक्य डौक्टर प्रदीप शर्मा, डौक्टर अनुराधा शर्मा, पटियाला से डौक्टर इकबाल, डौक्टर कुलभुशन, शाह शतनामजी स्पैसिलिटी होस्पिटल से नेतर रोग विशेशक्य डौक्टर मोनिका गर्ग, श्रीगुरसर मोडिया से डौक्टर गीती का गुलाटी के अलावा रामा मेडिकल कोलिज, हापपुड सरदार पटेल इंस्टिटूट लखनो, अमरता होस्पिटल फरिदाबाद, श्रीडी साइं बाबा मेडिकल कोलिज रोगो से पीडित लोगो को एक सोगात देते हुए पुज्य गुरु संत डौक्टर गुर्मीत रामरहीम सिंग जी इंसा के मार्क दर्शन में देरा सच्चा सोदा द्वारा वर्ष 1952 में यादे मुर्शित फ्री आई कैम्प का आयोजित किया गया था, अब तक 31 कैम्प आय पहले दिन ही 200 से अधिक मरीजों की आँखों की डोक्टरों द्वारा जाज की गई है, जबकि अब तक 1300 से अधिक मरीजों का पंजी करण किया जा चुका है, जो लगातार जारी है बतादे की कैम्प में मरीजों की आँखों की जाँच कर उनके ओपरेशन 13 दिसंबर यानि आज से शुरू हो चुके हैं, जो शाहसत पनाम जी स्पेसिलिटी हस्पताल स्थित आदुनिक ओपरेशन थेटरों में निशल्क किये जाएंगे, इसके अलावा कैम्प में मरीजों की दबाईया में चश्मी भी निशल्क दिये जाएंगे, और जितने भी दर्शक इस वीडियो को देख रहे हैं, हम उनसे चाहेंगे कि इस खबर को ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दे ताकि बुजर्ग जिनियम कैम्प की ज़रूरत है, वो इस कैम्प का लाब उठा सके औ और अपनी आखों के फ्री ओप्रेशन वेजाज कर वास के